सभी प्यारे दोस्तों को गुड आफ्टरनून। सभी साथी एक बार क्लास से जुड़ जाएंगे। मैं आपका दोस्त संकेत चौधरी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Teaching by Rojgar with Ankit पे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सभी बताओ, क्या मेरी आवाज़ आपके पास तक पहुंच रही है? खुशबू सिंह, आपका इंतजार, कति मौज ही लेते हो तुम तो, आपस में बातचीत पंचायत ठोक देते हो इन कमेंट सेक्शन में। सौरभ यादव, बहुत ज़बरदस्त भाई मेरे, good afternoon. Suresh Yadav, Kanchan Gupta, afternoon ji, afternoon. Nirmal Tiwari ji, बहुत बढ़िया। सोनी वर्मा, रितिका, राहुल, संजना, गुड़िया गुप्ता, खुशबू मौर्य, सभी प्यारे दोस्तों को गुड आफ्टरनून। सभी एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर देंगे, फिर स्टार्ट करेंगे आज का जबरदस्त सेशन। आज की क्लास में मैं आपको Digestive System यानी कि पाचन तंत्र के बारे में बताऊंगा। यहां से आपके एग्जाम में बार बार क्वेश्चन बने हैं और बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सारी चीजें जितनी भी हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी होंगी वो सारी चीजें आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे होंगे और आप बहुत अच्छे तरीके से उनको समझने की भी कोशिश कर रहे होंगे। बहुत बढ़िया, जय भीम भाई, मिशन यूपी टीचर, बहुत बढ़िया। रूवी वर्मा, विनोद कुमार, ललित, हर हर महादेव भाई। सर आज हमारा बर्थडे है, बहुत बहुत शुभकामनाएं जी। पूजा जी आपको जन्मदिन की, आप सात आठ सौ साल जियो, आपकी सरकारी नौकरी लगे, आपके आठ दस बच्चे हों, सभी बच्चे हष्ट पुष्ट हों, आप भी हष्ट पुष्ट रहें, ठीक है ना भाई। इतना आशीर्वाद तो ठीक है ना, इससे ज़्यादा मत मांगना कुछ, फिर गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, चलो इधर आ जाओ। डाइजेशन यानी कि पाचन क्या है, चीजों को समझो। बहुत बढ़िया, आप सभी जुड़ जाइए। देखो भाई EVS का सिलेबस ज्यादा है और यूपी टेट तो बताना कहाँ कहाँ से क्या क्या पूछ ले। तो जो आपकी पॉलिटी की क्लास चल रही है ना, पॉलिटी के ठीक ठाक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखो सारी चीजें करा पाना, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आप सभी समझदार हो, तो इसलिए मैं आपको पहले ही डायरेक्शन दे रहा हूं कि जो भी पॉलिटी की क्लासेस हुई हैं उन पॉलिटी की क्लासेस को आप एक बार जरूर कर लीजिएगा, जो भी क्लासेस अभी तक हो रही हैं वहां पे, ठीक है ना। यहां से EVS में भी पूछता है, EVS में पर्यावरण तो पूछता ही पूछता है आपका, पर्यावरण के साथ फालतू की चीजें एसएसटी भी जोड़ दी है भाई इसमें, तो ये चीज आप बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान रखनी है भाई, ठीक है ना। आ जाओ सभी, अब यहाँ पढ़ना शुरू कर दो। बात करते हैं डाइजेशन की। डाइजेशन होता क्या है? देखो हमारे, हमने आपको बताया था कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक पदार्थ। तो पोषक पदार्थ जैसे कि आपका कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, विटामिन, ये सारी चीज क्या है, न्यूट्रिएंट्स। कुछ इसमें खनिज पदार्थ भी होते हैं। इन सभी को हम क्या करते हैं, खा लेते हैं, खाने के बाद बाद निकाल देते हैं। तो यानी कि जो खुशबू लेते हो, खुद खुशबू से लेके और बदबू तक का जो पूरा प्रोसीजर है वो आपका डाइजेशन कहलाता है, पाचन कहलाता है। बात आपको समझनी है। तो पाचन तंत्र, पाचन तंत्र क्या है, यानी कि जिसको बोलते हैं Digestive System, यानी कि जितने भी ऑर्गन इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं, इस काम में भाग लेते हैं, उसे हम पाचन तंत्र कहते हैं। ये बात बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखनी है।
ठीक है ना भाई। पांच छह क्वेश्चन आए थे आपके नोट्स में से, अच्छा जी बिल्कुल आए थे सुमित गुज्जर, यहाँ भी आएंगे, यहाँ भी क्वेश्चन आएंगे, लेकिन यहाँ सिलेबस थोड़ा ज्यादा है, तो आपको भी मेरे साथ मेरी हेल्प करनी पड़ेगी। बाकी एक तारीख से मैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेके आ रहा हूं, जबरदस्त। ये क्लास तो चलेंगी जब तक चलेंगी, देन जब से मतलब एक जो तारीख आ रही है आपकी, क्या बोलते हैं उसे, एक नवंबर, एक नवंबर से तीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट लेके आ रहा हूं, भयंकर वाला। बहुत सारी चीजें मैं आपकी वहां क्लियर कर रहा हूं, आप उस क्लास को बिल्कुल देखिएगा, मतलब फुल टाइम दीजिएगा, उसमें बहुत सारी चीजें मैं क्वेश्चंस के साथ डिस्कस करूंगा उसमें, ठीक है ना। सभी तैयार रहें उस चीज के लिए। यहां आ जाओ भाई, पाचन तंत्र। अगर मैं पाचन तंत्र की बात करूं तो पाचन होता क्या है, डाइजेशन होता क्या है। पाचन सीधी सी बात यह है कि भोजन का, जो भोजन हम खाते हैं, भोजन का छोटे छोटे टुकड़ों में टूटना, छोटे छोटे टुकड़ों में टूटना क्या कहलाता है, डाइजेशन कहलाता है। यानी कि बड़े बड़े पार्टिकल्स का छोटे छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाना ही क्या कहलाता है, डाइजेशन कहलाता है। अब जितने भी ऑर्गन इस प्रोसीजर में पार्टिसिपेट करते हैं, भाग लेते हैं, उन सभी को क्या बोलते हैं, मिला के पाचन तंत्र कहते हैं। अब देखो आगे बात क्या समझनी है, जो हमारी संपूर्ण पाचन प्रक्रिया होती है, जो संपूर्ण पाचन प्रक्रिया है, संपूर्ण पाचन क्रिया कहां पूरी होती है, ये होती है आपकी अलाइमेंट्री कैनाल में। कहां होती है बच्चों, अलाइमेंट्री कैनाल में, ठीक है ना। अलाइमेंट्री कैनाल कैसे बोलते हैं, तो अलाइमेंट्री कैनाल बोलते हैं आहार नाल, हिंदी में कहते हैं बच्चों आहार नाल। आहार नाल में पूरी होती है, आहार नाल में पूरी होती है। अब देखो आहार नाल कहां से कहां तक फैली हुई है, तो आहार नाल आपकी मुख यानी कि मुंह से स्टार्ट होती है और जो आपका एनस है, गुदा है, वहां पे जाके खत्म होती है। एनस यानी कि गुदा पर जाके क्या होती है, समाप्त होती है। तो ध्यान रखना है आपको, मैं क्या, क्या कह रहा हूं आपसे, जो कंप्लीट डाइजेशन पूरा होगा आपका कहां से स्टार्ट होगा, तो अलाइमेट्री कैनाल में पूरा होता है, आहार नाल में पूरा होता है। और अलाइमेट्री कैनाल के से कहां से स्टार्ट होती है, तो स्टार्ट, ये स्टार्ट होती है आपके मुख से, मुंह से, और ये खत्म होती है, इसका एंड होता है बच्चों, एंड कहां होता है, तो इसका एनस यानी कि गुदा में होता है, जहां से हम मल त्याग देते हैं। बात समझ में आई? थोड़ी सी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। यहां मैं आपको दिखाई दे रहा हूं, ये दिख रहा होगा आपको एक चित्रकारी, ये आपका क्या है, पूरा Digestive System है। तो जितने भी ऑर्गन डाइजेशन में भाग लेते हैं, पाचन में भाग लेते हैं, भोजन के बड़े बड़े कणों को छोटा बनाने में जितने भी हेल्प करते हैं, उन सभी को हम क्या बोलते हैं, यानी कि उन सभी को मिलाकर बनता है आपका Digestive System, पाचन तंत्र। इसमें ये यहाँ मुंह से स्टार्ट होता है, मुंह में हम ठूंसते हैं कोई भी चीज, आपको पता है, चाहे कुछ भी खानी हो, मिठाई खानी हो, रोटी खानी हो, पिज्जा खाना हो, मुंह से खाते हैं। तो मुंह से हमारा क्या स्टार्ट हो जाता है बच्चों, डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। और मुंह के बाद यहां आपकी ये होती है ग्रास नली, ग्रास नली को बोलते हैं ओएसोफेगस, ठीक है ना भाई। इसके बाद कहां आता है, यानी कि ये ओएसोफेगस से होते हुए आमाशय में जाता है, स्टमक। स्टमक के बाद छोटी आंत में एंटर करता है भोजन। लेकिन यहां एक और होता है आपका जिसको बोलते हैं हम बच्चों लीवर, यानी कि यकृत, ये यकृत है आपका। यहां आपको एक छोटा सा ऑर्गन दिखाई देगा जिसको बोलते हैं गाल ब्लैडर। गाल ब्लैडर बोलते हैं पित्ताशय के लिए। किसको बोलते हैं बच्चों? पित्ताशय के लिए। तो यकृत से पित्तरस बनता है, कहां इकट्ठा होता है? पित्ताशय। कई बार क्या होता है ना भाई, कैल्शियम के द्वारा कई बार क्या होता है, स्टोन हो जाता है। स्टोन कहां हो जाता है? पित्त की थैली में। पित्त की थैली निकालनी पड़ जाती है, आपने सुना होगा। तो चीजों को थोड़ा थोड़ा समझना है। ओएसोफेगस बोलते हैं, बिल्कुल भाई। अगर मैं बात करूं आपसे, यहां फिर छोटी आंत स्टार्ट हो जाती है आपकी, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल यानी कि जो छोटी छोटी दिखाई दे रही है आपकी, ठीक है ना, जेबडी सी, ये फिर किससे जुड़ी होती है? बड़ी आंत से जुड़ी होती है। और लास्ट में आपका गुदाद्वार यानी कि जैसे आप क्या बोलते हो, एनस बोलते हो, वो होता है। ये पूरा मुंह से लेके और यहां एनस तक का जो पार्ट है आपका, इसे क्या बोलते हैं? अलाइमेट्री कैनाल बोलते हैं। यानी कि पूरी पाचन की प्रक्रिया अलाइमेट्री कैनाल में कंप्लीट होती है। ये बात मैंने आपको पीछे बताई है, बात समझ में आई? जया द्विवेदी, राहुल सिंह, शिखा मैम, बेटा आपस में बातचीत मत करो, नहीं तो तुम्हारा अभी कबूतर बना देंगे, ठीक है ना। अब यहां समझने की कोशिश करो। देखो हम जो डाइजेस्ट, जो डाइजेशन है हमारा, पाचन है, उसके पांच स्टेप होते हैं। स्टेप का मतलब पांच चरण होते हैं, पांच स्टेप्स में पूरा होता है। वो कौन कौन से पांच स्टेप हैं वो लिखे हुए हैं, आप एक बार ध्यान से समझोगे। अगर मैं बात करूं, एक होता है इंजेस्टन। इंजेस्टन बोलते हैं बच्चों अंतःग्रहण। अंतःग्रहण की बात करूं मैं, भोजन को मुंह के अंदर डालना ही क्या कहलाता है? अंतःग्रहण कहलाता है। हम जो हाथ से उठाकर भोजन मुंह में रख रहे हैं ना, ये क्या है? अंतःग्रहण, मतलब मुंह के अंदर भोजन को रखना अंतःग्रहण प्रक्रिया कहलाती है। आगे बात करें, एक होता है फिर डाइजेशन। डाइजेशन मैंने आपको बताया, डाइजेशन बोलते हैं पाचन के लिए, और पाचन हमारा अलाइमेट्री कैनाल में पूरा होता है। और अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि पाचन की प्रक्रिया कहां से स्टार्ट होती है, तो पाचन की क्रिया मुख यानी कि आपका मुंह से स्टार्ट होती है, मुंह से प्रारंभ होती है पाचन की प्रक्रिया, ठीक है ना भाई। मुंह से प्रारंभ होती है, मुख से प्रारंभ होती है। और कल से बच्चों मैं आपके लिए स्लाइड तैयार करवा करवा के लेके आऊंगा और स्लाइड से पढ़ाऊंगा, क्योंकि सिलेबस बहुत ज्यादा है और टाइम बहुत कम है, तो सिलेबस भी खत्म करना है क्योंकि आपको मार्क्स लेके आने हैं। हाथ से पढ़ाने को पढ़ा लो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत लंबा समय है, आगे कभी फ्री टाइम में देखेंगे। अभी एग्जाम को टारगेट करते हुए स्लाइड से मैं चीजों को कवर करा रहा हूं अच्छे तरीके से समझा के, ठीक है ना भाई। रशी सिंह बेटा यहाँ पढ़ने पे ध्यान दे लो। मुंह से स्टार्ट होता है, मुख से, माउथ से स्टार्ट होता है। इसके बाद होता है ऑब्जर्प्शन यानी कि अवशोषण जिसे बोलते हैं। अवशोषण मतलब आपको पता है जब हमारा भोजन क्या हो जाता है, पच जाता है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल आपसे बात करूं, जैसे मैं आपसे बात करूं बच्चों, पाचन के बाद क्या होता है, पाचन के बाद जो आपका कार्ब्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, कार्ब्स, वो किसमें, ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाते हैं।
ग्लूकोज में। ग्लूकोज आपने सुना होगा बिल्कुल कि ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। जो आपका प्रोटीन होता है, प्रोटीन जो होता है वो एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। पहले भी बता चुका हूं, एमिनो एसिड अमीनो अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर मैं आपसे बात करूं तो जो आपका फैट होता है, फैट, फैट आपका फैटी एसिड, फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, वशीय अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है। तो कहने का मतलब पाचन में ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट ये बड़े-बड़े मॉलिक्यूल हैं, ये छोटे-छोटे कणों में बदल जाते हैं। इसी को क्या बोलते हैं हम? इसी को बोलते हैं पाचन। बात समझ में आ रही है ना? ठीक है ना भाई। अगर देखो कोई भी उल्टी सीधी बात करता कमेंट सेक्शन में दिखाई दिया, नाक में मारकर घुसा के कान में से बाहर निकाल दिया जाएगा, ये बात ध्यान रखना है। तो सभ्यता के साथ अपनी बात आप रख सकते हो, कमेंट सेक्शन ओपन है, बदतमीजी किसी की बर्दाश्त नहीं होगी। नहीं पढ़ना है बिल्कुल मत पढ़िए, पढ़ना है तो अच्छे तरीके से पढ़िए। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, एक एक चीज को समझने की कोशिश करो। अंतःग्रहण क्या होता है? भोजन को अंदर लेना। देन पाचन क्या होता है? पाचन के माध्यम से बड़े बड़े कण छोटे छोटे कणों में टूट जाते हैं। पाचन की प्रक्रिया मुख से प्रारंभ होती है। अवशोषण क्या होता है? जो छोटे छोटे कण टूटे हैं उसे हमारी रक्त तक पहुंचना, यानी कि हम क्या करते हैं, ऑब्जर्व कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं, और बाकी का जो अपचित भोजन होता है वो हमारे एनस द्वारा क्या हो जाता है, यानी कि बाहर हो जाता है। बात समझ में आई? जो अपचित भोजन है, जो आप सुबह सुबह जाते हो, ठीक है ना भाई, फ्रेश होने के लिए। देन आगे बोलूं, स्वांगीकरण क्या होता है? स्वांगीकरण बोलते हैं बच्चों असिमिलेशन। असिमिलेशन, असिमिलेशन क्या होता है? स्वांगीकरण। स्वांगीकरण का मतलब होता है बच्चों आपका जो पोषक पदार्थ ऑब्जर्व किए गए, पोषक पदार्थों का रक्त के द्वारा, रक्त का काम क्या होता है मैंने आपको बताया था, ब्लड का काम होता है transportation of gases and transportation of nutrient, पोषक पदार्थों को कोशिका तक पहुंचाने का काम। तो स्वांगीकरण का मतलब ही क्या होता है, जो आपके न्यूट्रिएंट्स हैं, पोषक पदार्थ हैं, पोषक पदार्थों का, पोषक पदार्थों का, पोषक पदार्थों का कहां तक पहुंचना, कोशिका तक पहुंचना। कोशिका समझते हो ना आप, कोशिका बोलते हैं सेल के लिए, सेल तक पहुंचना ही क्या कहलाता है, स्वांगीकरण कहलाता है। उत्सर्जन मतलब एक्सक्रेशन जिसे बोलते हैं, उत्सर्जन। उत्सर्जन मतलब किसी चीज का बाहर निकलना। तो जब हम डाइजेशन करते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी ऐसी अपशिष्ट पदार्थ यानी कि वेस्ट मटेरियल बन जाते हैं जिनका शरीर से बाहर निकलना बहुत जरूरी है। जैसे कि हमारा यकृत अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देता है, तो बच्चों वो यूरिया जो है हमारी किडनी हमारे शरीर से बाहर निकाल देती है। बाकी जो अनडाइजेस्ट फूड होता है वो एनस के माध्यम से बाहर निकल जाता है। कुछ ऐसी चीजें होते हैं, कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जैसे पसीने के माध्यम से भी हमारी बॉडी से क्या होता है, उत्सर्जन होता है, एक्सक्रेशन होता है। बात समझ आ रही है ना? तो मैं आपसे क्या बता रहा हूं, उत्सर्जन का मतलब क्या है? उत्सर्जन का मतलब है जो हानिकारक पदार्थ हैं यानी कि जो अवशिष्ट पदार्थ हैं, अवशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकलना।
अवशिष्ट पदार्थों का, अवशिष्ट पदार्थों का, अवशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकलना, शरीर से बाहर निकलना, बाहर निकलना क्या कहलाता है आपका? एक्सक्रेशन कहलाता है, उत्सर्जन कहलाता है। बात समझ में आई? ठीक है ना। अंकिता सैनी बेटा पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो। हाँ, लेवल वन के लिए भाई यार इतनी तो बुद्धि होनी चाहिए ना तुममें खुद से। हम क्या पढ़ रहे हैं, EVS पढ़ रहे हैं, तो लेवल वन में तो आता ही आता है, तीस नंबर का है पूरे का, इसके बिना तो लेवल वन क्रॉस कर पाना आसान नहीं है। मुझे लगता नहीं है कि इसके बिना पॉसिबल हो, क्योंकि बाकी में तीस तीस कराओ ऐसा मुझे लगता नहीं है आप, तो इसकी भी अपनी इंपॉर्टेंस होती है, बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। जिन्होंने भी क्लास को लाइक नहीं किया है भाई एक बार क्लास को लाइक कर दो। आज आपकी संख्या मुझे कम दिखाई दे रही है, आज कहाँ खो गए हो सारे के सारे, ठीक है ना भाई। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि पाचन की क्रिया कहाँ से स्टार्ट होती है आपके, यानी कि भाई मुंह से स्टार्ट होती है, मैं पहले ही बता चुका हूं आपको। अब देखो होता क्या है, हमारा जो मुख होता है, मुंह, माउथ, माउथ, अगर मैं माउथ की बात करूं तो माउथ में क्या क्या चीजें आपको देखने को मिलेंगी। माउथ में आपके एक तो पाए जाते हैं टीथ, यानी कि दांत पाए जाते हैं, दांत। दांत के साथ साथ एक पाई जाती है आपकी जीभ, जो बहुत चलती है। कई बार बोलते हैं ना तेरी जीभ बहुत चलती है, जीभ चलाने का मतलब समझते हो ना, यानी कि बहुत जो ज्यादा बोलता हो उसे बोलते हैं जीभ चलाते हो आप, ठीक है ना भाई। बात क्या समझ में आ रही है? दांत हो गए, एक हो गई आपकी जीभ यानी कि आपकी टंग जिसे बोलते हैं जीभ, और एक हो गई बच्चों आपकी लार, स्लाइवा जो होता है लार, ठीक है ना भाई। ये तीन चीजें देखने को मिलती हैं आपको कहां? मुख के अंदर, मुंह के अंदर। मुंह से स्टार्ट कर देते हैं। अगर मैं बात करूं आपसे दांत, तो दांत बच्चों आपके दो प्रकार के होते हैं उगने के आधार पर, उगने के अनुसार दांत दो प्रकार के होते हैं। एक तो होते हैं आपके यानी कि टेम्परेरी टीथ जिन्हें बोलते हैं, यानी कि टेम्परेरी टेम्परेरी का मतलब आप सभी जानते हो ना, अस्थायी दांत, अस्थायी, अस्थायी का मतलब क्या होता है? अस्थायी का मतलब क्या होता है, यानी कि जो टेम्परेरी हो, टेम्परेरी दांतों को ही हम दूध के दांत भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दूध के दांत भी कहते हैं, दूध के दांत। तो दूध के दांत कौन से हैं? जो आपके टेम्परेरी टीथ होते हैं उन्हें हम दूध के दांत कहते हैं। ये टूटने के बाद दोबारा उगाते हैं, यानी कि ये क्या होते हैं बच्चों, टूटने के बाद, टूटने के बाद दोबारा आ जाते हैं, दोबारा उग आते हैं, उग आते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखनी है ये बात, ठीक है भाई, बहुत अच्छी बात है। इनकी संख्या कितनी होती है? इनकी संख्या होती है ट्वेंटी, बीस होते हैं, ठीक है ना। मनुष्य में कुल दांतों की संख्या कितनी होती है? थर्टी टू होती है, बत्तीस होती है, आपको पता होगा, टेम्परेरी टीथ, ठीक है ना भाई। आगे बात करूं मैं आपसे, एक होते हैं आपके स्थायी यानी कि परमानेंट दांत जो होते हैं, स्थायी।
परमानेंट टीथ अगर मैं बात करूं बच्चों, ये दूध वाले नहीं होते, इनकी संख्या कितनी होती है? इनकी संख्या होती है बारह। अगर मैं बात करूं बच्चों, अगर ये टूट जाएं तो टूटने के बाद ये दोबारा नहीं उगते, तो ध्यान रखना है ये क्या होता है, दोबारा नहीं उगते हैं, दोबारा नहीं उगते। चीजों को समझते जाना है, सारी चीज ऐसे ही समझ जाओगे आसानी से। आगे बात करें जीभ के बारे में, एक कह रहे हैं आंसू धीमान, क्या हाल है गुरुजी, बहुत दुविधा में है भाई, कोई तेरे पास उपाय है, तांत्रिक वगैरह हो तुम, आखिर हो क्या है यार, पढ़ने आए हो, पढ़ने पे ध्यान दो, यहाँ ऐसी बात करते हो। अगर मैं बात करूं आपसे बच्चों किसके बारे में, जीभ के बारे में, टंग के बारे में, तो जीभ क्या है, एक मस्कुलर ऑर्गन है आपकी, ठीक है ना भाई। मस्कुलर ऑर्गन को बोलते हैं पेशीय अंग है, पेशीय अंग, पेशीय अंग को क्या बोलते हैं बच्चों, पेशीय अंग को बोलते हैं हम muscular organ, muscular organ, muscular organ है, ठीक है ना भाई। अब देखो जीभ से क्या पूछ लेता है, जीभ क्या करती है, हमारे टेस्ट को बताती है, और जो हमारा खाना होता है ना उसे आ, मतलब लार में मिश्रित कर देती है, लार में क्या कर देती है, मिक्स कर देती है। तो जीभ का अगर मैं कार्य की बात करूं, फंक्शन क्या है, दांत का काम तो आपको जानते हो काटने का काम होता है, लार का काम, सॉरी जीभ का काम क्या होता है, एक तो टेस्ट बताना, टेस्ट कहते हैं ना तेरी जीभ बड़ी चटोरी है, चटोरी का मतलब क्या है, जिसकी जीभ बार बार कुछ ना कुछ खाने को करती हो। जैसे कि कुछ लड़कियां पता है क्या होती हैं, वैसे घर में तो देखो अगर घर में खा रही हैं तो चार पांच रोटी खींच जाएंगी एक बार में ही, और बाहर कहीं बैठी हुई नहीं मैं तो आधी रोटी खाती हूँ, मुझसे खाया ही नहीं जाता, मुझे ये चीज तो पसंद ही नहीं है बिल्कुल, ऐसा करते हैं ना, सेम सिचुएशन होती है। मेरी <laughs> मेरी सर करती है, टेस्ट बताती है। और देन क्या होता है, जो आपका सलाइवा होता है, लार, लार को क्या कर देती है, लार को भोजन में मिलाती है, भोजन के साथ, सलाइवा को भोजन के साथ मिला देती है। देखो भाई इससे फायदा क्या है भाई, अगर सूखा सूखा भोजन है ना, सूखा सूखा, तो वो हमारे अंदर जो हमारी ये जो ओएसोफेगस है ना, इसके अंदर भोजन नीचे उतरेगा नहीं, आमाशय तक नहीं पहुंचेगा। तो भोजन आमाशय तक पहुंच जाए इसलिए हमारे मुंह में लार बनती है, सलाइवा भोजन के अंदर मिक्स हो जाता है और भोजन फिर कहां, आमाशय तक पहुंच जाता है। आमाशय के अंदर एचसीएल बनता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है, एग्जाम में पूछा जाता है उससे, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। लार क्या, क्या, क्या काम क्या होता है बच्चों, लार का काम क्या होता है खाने में, यानी कि सॉरी जीभ का दूसरा काम क्या होता है, लार को भोजन में मिश्रित करना, लार को भोजन में मिश्रित करना, मिश्रित का मतलब होता है मिला देना, ये काम होता है दूसरा मस्कुलर ऑर्गन। एक चीज ध्यान रखनी है, एक चीज ध्यान रखनी है, इसके जीभ के बारे में पूछता है। देखो भाई जीभ बनानी है, जीभ बनाओगे लंबी सी, जिसकी लंबी हो लंबी बना लेना, जिसकी छोटी जीभ हो भाई वो अपनी छोटी बना लेना, लेकिन बनानी जरूर है। ये कुछ जीभ का आकार ऐसा होता है, दिख रहा है ना आपको।
यहां देखो ध्यान से, सोनम तलान, इसे क्या हो गया भाई, क्यों गुस्सा कर रही हो बेटा इतना? जीभ जिसकी लंबी हो लंबी बनाएगा, जिसकी छोटी हो छोटी बनाएगा। ये है आपकी जीभ। अब देखो जीभ के ना आपसे ही पूछता है कि भाई जीभ का कौन सा वाला भाग कैसे टेस्ट को बताता है। अगर मैं बात करूं आपसे, जीभ का जो पिछला भाग होता है, पिछला, ये कड़वा बताता है, कड़वा, ध्यान रखना है, कड़वा यानी कि बिटर, बिटर, बिटर के बारे में जानकारी, कड़वे के बारे में जानकारी कहां से मिलती है? जीभ के पिछले भाग से मिलती है। बात समझ में आई? आगे बात करूं, जीभ का जो अगला वाला भाग होता है, आगे वाला, ये वाला जो भाग है, ये कैसा बताता है? ये बताता है स्वीट के बारे में। स्वीट, स्वीट मतलब मीठे के बारे में बताता है, मीठा। बात समझ में आई? पीछे वाला कड़वा बताता है। अगर मैं बात करूं आपसे आगे की साइड में, यहां पर जो ये वाला पोर्शन होता है, ये वाला पोर्शन दोनों साइड में, ये वाला पोर्शन जो है, ये मध्य वाला जो मिडिल वाला पार्ट है, ये आपका कैसा बताता है बच्चों? ये बताता है आपका साल्टी, साल्टी, साल्टी मतलब नमकीन के बारे में। नमकीन जो खा रहे हो ना आप, नमकीन के बारे में क्या बताएगा? साइड वाला पार्ट। और इसके जो पीछे वाला पार्ट होगा जस्ट, ठीक है ना, वो किसके बारे में बताएगा? सौर, यानी कि कड़वे के बारे में, कड़वा। तो ये कुछ पार्ट थे, आपसे पूछ लेगा कौन सा वाला भाग क्या बताता है, ठीक है ना भाई। नमकीन बताएगा कौन सा, स्वीट बताएगा, मीठा बताता है आगे वाला भाग जो है, पीछे वाला भाग कड़वा बता देता है। इतनी बात आपके समझ में आ गई होगी। अब जानते हैं लार के बारे में। लार को बोलते हैं बच्चों सलाइवा, पंजाबी तड़का, ठीक है। आगे बात करते हैं बच्चों सलाइवा, सलाइवा, सलाइवा बोलते हैं लार के लिए। अब लार कहां से निकलती है? लार निकलती है सलाइवरी ग्लैंड से, यानी कि लार ग्रंथि से। लार ग्रंथि, लार ग्रंथि क्या करती हैं? लार का उत्पादन करती हैं, लार बनाती हैं, लार का उत्पादन करती हैं। तो लार का उत्पादन क्या होता है? सलाइवरी ग्लैंड, यानी कि लार ग्रंथि। अगर मैं लाल लार ग्रंथियों की बात करूं तो लार ग्रंथियां होती हैं तीन जोड़ी। कितनी होती हैं बच्चों? तीन जोड़ी होती हैं। ध्यान रखना कितनी जोड़ी होती हैं? तीन जोड़ी, यानी कि कुल मिला के संख्या कितनी हो गई इनकी? छह हो गई। हम प्रतिदिन रोजाना कितनी लार बना देते हैं? तो हम बच्चों डेढ़ से दो लीटर, डेढ़ से दो लीटर लार का उत्पादन करते हैं, लार का उत्पादन करते हैं। यानी कि हमारे मुंह में डेली कितनी लार बन जाती है? यानी कि डेढ़ से दो लीटर सलाइवा बना देते हैं।
लार में क्या होता है? यूटीएस क्लासेस। लार में पानी होता है, एंजाइम होते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे अब। बात समझ में आई? अगर मैं लार की पीएच वैल्यू की बात करूं आपसे, पीएच मान एग्जाम में पूछता है भाई यहां से सभी से क्वेश्चन, तो 6.7 होता है। अगर किसी का पीएच मान मैंने आपको बताया सात से ज्यादा है तो वो क्या होगा? क्षारीय होगा, अल्कलाइन होगा, और कम है तो एसिडिक होगा, अम्लीय होगा। तो लार की नेचर कैसा होता है? तो लार होती है आपकी अम्लीय, अम्लीय नेचर की होती है, अम्लीय प्रवृत्ति की होती है, ध्यान रखना। एसिडिक होती है यानी कि एसिड होती है, हल्की अम्लीय होगी, ज्यादा नहीं। अगर किसी की पीएच वैल्यू एक है, दो है, डेढ़ है, तो वो मतलब ज्यादा अम्लीय होगा। समझ रहे हो ना मेरी बात? जैसे जैसे पीछे को खिसकते जाएंगे ऐसे ही ज्यादा अम्लीयता बढ़ती चली जाएगी। बात क्लियर हो गई होगी। अगर मैं बात करूं बच्चों आपसे, जो हमारी लार होती है, जो हमारा सलाइवा होता है, लार के अंदर हमारी के क्या क्या पाया जाता है? लार के अंदर लगभग अट्ठानवे परसेंट तो होते हैं आपके, वो तो होता है वाटर। वाटर का मतलब आप जानते हो जल होता है, पानी होता है, जो भोजन को नीचे खिसकाने का काम करता है, गीला कर देता है भोजन को, ठीक है ना भाई। इसके बाद मैं बात करूं आपसे दो परसेंट, टू परसेंट पार्ट जो होता है वो होते हैं आपके एंजाइम। क्या होते हैं बच्चों? एंजाइम होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, ठीक है ना। हिंदी में भी एंजाइम है, अंग्रेजी में भी एंजाइम है। अब एंजाइम कौन कौन से होते हैं एग्जाम में ये पूछता है आपसे। तो लार में दो एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है ना। कौन कौन से हैं? एक एंजाइम होता है लार में जिसका नाम है लाइसोजाइम, लाइसोजाइम, ठीक है ना भाई। हिंदी में भी लाइसोजाइम ही बोलेंगे, लाइसोजाइम। और एक होता है दूसरा आपका जिसको बोलते हैं एमाइलेज। दूसरा कौन सा होता है आपका? एमाई, एमाइलेज, एमाइलेज। एमाइलेज का एक दूसरा नाम भी है, इसे हम टाइलिन भी बोलते हैं। टाइलिन क्या बोलते हैं? टाइलिन। टाइलिन बोलो आप या फिर एमाइलेज बोलो, एक ही बात है दोनों, ठीक है ना भाई। अब देखो बात ध्यान से समझ लेनी है। देखो ये जो लाइसोजाइम जो है इसका काम होता है किल द बैक्टीरिया, जीवाणु को मार देना। जो भोजन के साथ आपने क्या काम किया, आप भाई देखो सभी तो हाथ हैंड वॉश करते नहीं हो कि भाई वो लाइफ बॉय या डेटॉल ला के रख रखा है घर में कि हाथ धोए पहले। कई बार क्या होता है ना, कई बार किसान लोग होते हैं खेत में काम कर रहे हैं, वहीं खेत से काम कर रहे हैं, पानी है नहीं तो ऐसे ही रोटी ऐसे ही ठूंसना शुरू कर दिया। कई बार हम भी ऐसा करते हैं कि हम मतलब हाथ धोना पसंद नहीं करते खाने से पहले। बहुत सारे आप में से ऐसे महान होंगे जो धो लिए हाथ, ठीक है सब ठीक है। तो जो बैक्टीरिया हमारे फूड के साथ अंदर जा रहा है तो लाइसोजाइम उसे किल कर देता है, मार देता है, मुंह के अंदर मार देता है, ठीक है ना भाई। जीवाणु को मारना, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया, ध्यान रखना है, कहीं किसी और चीज को ही मार दो, भैंस को मार दो कहीं, यहाँ जीवाणु जो भोजन के साथ गए उन्हें मारना। और जो लाइसोजाइम का काम होता है बच्चों, वो होता है आपका स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करना, स्टार्च को मांड में परिवर्तित करना। मांड, मांड को बोलते हैं माल्टोज। हम कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं स्टार्च, स्टार्च को मांड यानी कि जिसमें सलाइवा मिल जाता है ना, उसे माल्टोज ही बोलते हैं। आप छोटे छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। तो ध्यान रखना है किसको, स्टार्च को, स्टार्च को कन्वर्ट कर देता है माल्टोज में, माल्टोज, ठीक है ना भाई। ये इसी का काम है, ये बात आप ध्यान रखना है, ठीक है ना। स्टार्च को माल्टोज में मैं करता हूं। रूबी वर्मा, हाथ से धो लेते हैं गुरुजी हम, हाथ राख से, अच्छा राख से हाथ। अमन मिश्रा, बेटा तू तो कुछ और भी कर सके, तेरा पता नहीं है, तेरा पता नहीं, तो चाट के भी साफ कर ले हाथ यार <laughs> तेरी बराबरी हो रही है किसी पे। साइंस की क्लास, साइंस की क्लास का बताएंगे भाई, टीचर सर्च कर रहे हैं सर, जैसे भी होगा उसका फाइनल होएंगी, जल्दी होएंगी जल्दी, ठीक है चलो, मौज ले रहे हो कतई। ये याद भी हो रहा है कुछ या ना हो रहा है? पाचन की प्रक्रिया मुंह से स्टार्ट होती है, ध्यान रखना है, ठीक है ना भाई। अब देखो ध्यान क्या रखना है आपको, बोलस जानते हो? बोलस, बोलस बोलते हैं लुगदी, लुगदी, लुगदी किसे कहते हैं? एग्जाम में ऐसे पूछ लेगा। जब लार के साथ भोजन मिश्रित हो जाता है, सलाइवा में फूड मिल जाता है, भोजन, मैं क्या कह रहा हूं आपसे ध्यान से समझना है। जब लार भोजन के साथ मिक्स हो जाती है, हम क्या करते हैं भाई, हमने खाना खाया, हमारे मुंह में लार बन रही है, कई बार गोलगप्पे बन रहे हैं कहीं, या फिर कुछ ऐसी चीज बन रही है, पिज्जा विज्जा बन रहा है कहीं, तो हमारी लार अपने आप आना स्टार्ट हो जाती है। आपको पता है, कह देता है दोस्त मुंह में लार आ रही है, तो लार आई मुंह में, हमने खाना खाया, लार के साथ हमारे दांतों ने भोजन को तोड़ दिया। जब भोजन हमारा लार के साथ मिल जाता है मुंह में, ठीक है ना भाई, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे ही बोलते हैं बोलस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लुगदी कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है? बोलस कहा जाता है। एग्जाम में पूछेगा लार जब भोजन में मिश्रित हो जाती है तब उसे क्या बोलते हैं? लुगदी कहते हैं। आज तो मौज आ रही है, सारे पिज्जा वीजा बना के भेज रहे हो यहाँ, चौधरी मास्टर जी, अच्छा जी ऐसी बात है, तो आ जाओ यहाँ पे, बात क्लियर हो गई होगी। अगर मैं बात करूं आपसे ओएसोफेगस, जिसे हम बोलते हैं ग्रास नली, ग्रास नली में कोई एंजाइम नहीं बनता है। ग्रास नली।
ग्रास नली तो मैं दिखाई दे रहा हूं ग्रास नली ओएसोफेगस है कहाँ आपकी, तो ये देखोगे ना यहाँ, ये जो है आपकी, यहाँ देखो मुंह है आपका, मुंह के बाद ये जो पूरी आपको दिखाई दे रही है जो आपके आमाशय तक जाती है, इसे क्या बोलते हैं, आमाशय तक का जो रास्ता है। इसमें कोई एंजाइम नहीं होता, कोई हार्मोन नहीं होता। जब लार भोजन में मिल जाती है तो इस ग्रास नली का काम होता है कि भोजन को ये स्टमक यानी कि आमाशय तक पहुंचा दे। कहां तक पहुंचा दे? आमाशय तक पहुंचा दे। तो इसका और कोई काम है ही नहीं, इसका काम होता है बच्चों भोजन को आमाशय तक पहुंचाना। और भी दिखाई दे रहे हैं आपको, यहां दिख रही होगी, ये क्या है, ओएसोफेगस है, ठीक है ना। ओएसोफेगस मतलब ग्रास नली है जिसका काम भोजन को स्टमक यानी कि आमाशय तक पहुंचाना है। यहां दिख रहा होगा ये जो है आपका, ये आमाशय है, ये जो दिख रहा है आपका पैनक्रियाज है, ये क्या है, गॉल ब्लैडर है, पित्ताशय है, ये लीवर है, यकृत, ये छोटी आंत है, ये बड़ी आंत है, ये एनस है। ये बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। ध्यान से समझने की कोशिश करनी है अब छोटी सी चीज आपको। ग्रास नली ओएसोफेगस का काम क्या होता है, भोजन को, भोजन को आमाशय स्टमक तक पहुंचाना, आमाशय तक, आमाशय तक पहुंचाना, आमाशय तक पहुंचाना। भोजन को आमाशय तक पहुंचाना किसका काम है, ग्रास नली का काम है। और ग्रास नली का काम खत्म हो गया। लार का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये भोजन के साथ जब मिल जाती है तो भोजन आसानी से नीचे चला जाता है। अगर सूखा भोजन ठोक दिया जाए आपके मुंह में, लार ना बने तो भोजन नीचे उतरेगा नहीं, यहां कहां, यानी ग्रास नली के अंदर, ओएसोफेगस के अंदर अटक जाएगा भोजन। बात समझ में आई? और दिक्कत हो जाएगी। बहुत बढ़िया, आगे समझ लो। अब आगे बात करें स्टमक यानी कि आमाशय, जिसे आप आम भाषा में पेट भी बोल देते हो, आमाशय। आमाशय के बारे में बात करनी है, ठीक है ना भाई। अगर मैं बात करूं आमाशय, आमाशय बनाता है आपका गैस्ट्रिक जूस, यानी कि जिसे बोलते हैं हम जठर रस। जठर रस, जठर रस को क्या बोलते हैं हम, गैस्ट्रिक जूस, गैस्ट्रिक जूस, जठर रस बनाता है। आपसे एग्जाम में सीधा सा क्वेश्चन पूछेगा, जठर रस का उत्पादन कौन करता है? जठर रस का उत्पादन कौन करता है? आमाशय करता है। बात समझ में आई? उल्टी आ रही है लार सुनते सुनते, प्रीत कह रहे हैं बेटा, बेटा उल्टी को सीधी करने की भी दवाई है हमारे पास, अगर आसपास होते तुम तो उल्टी नहीं कर रहे होते, फिर सीधी ही कर रहे होते, ठीक है ना।
आमाशय, ठीक है भाई यार, जो बताने की चीज है, अब मैं लार को क्या बोलूं, सलाइवा बोल लूं तब तो ठीक है, तब उल्टी नहीं आएगी। तुम महान हो भाई। गैस्ट्रिक जूस बनाता है। अगर मैं बात करूं गैस्ट्रिक जूस की जो पीएच वैल्यू होती है वो डेढ़ से ढाई के बीच होती है। जठर रस की पीएच वैल्यू एग्जाम में पूछी जाती है, डेढ़ से ढाई के बीच होती है, 1.5 से लेके 2.5 तक इसकी पीएच वैल्यू होती है। अब देखो भाई ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा अम्लीय होता है गैस्ट्रिक जूस। जो आपका तेजाब होता है ना, तेजाब, कई बार कहते हो आप एसिड बन रहा है, एसिड बन रहा है, एसिड कहां बन रहा है? एसिड बनता है आमाशय के अंदर, खट्टी खट्टी डकार आती है, यहाँ मिर्च सी लग जाती है गले में, तो इसका मतलब HCl ज्यादा बन गया है। बात समझ में आई? तो जठर रस की जो पीएच वैल्यू होती है वो लगभग कितनी होती है आपकी, यानी कि लगभग आपकी डेढ़ से ढाई के बीच होती है इसकी जठर रस की पीएच वैल्यू। ये क्या काम करता है? भोजन को अम्लीय बनाता है, भोजन को अम्लीय बनाता है, भोजन को अम्लीय, एसिडिक बनाना इसका काम है, अम्लीय बनाना इसका काम है जठर रस का, ठीक है ना भाई। अब जठर रस में होता क्या क्या है, जठर रस के अंदर होता क्या क्या है वो बात ध्यान से समझनी है। अगर मैं बात करूं आपसे जठर रस के अंदर लगभग निन्यानवे परसेंट इसमें वही अपना जल होगा, पानी होगा। इसके साथ साथ इसमें HCl होता है, HCl, HCl, HCl बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा HCl का उत्पादन कहां होता है? स्टमक के द्वारा। HCl कहां पाया जाता है? जठर रस के अंदर पाया जाता है। और इसके बाद पाए जाते हैं कुछ इसमें एंजाइम, एंजाइम पाए जाते हैं। एंजाइम को हिंदी में भी एंजाइम बोलते हैं, अंग्रेजी में भी। HCl के बारे में पता चल गया होगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, बैक्टीरिया वगैरह को मारना और फूड को एसिडिक बनाना इसका काम होता है। अगर मैं बात करूं आपसे तो यहां दो काम हैं इसके, भोजन को अम्लीय बनाना, एसिडिक बनाना, भोजन को अम्लीय बनाना, अम्लीय बनाना, किल द बैक्टीरिया, जीवाणु का सत्यानाश कर देना, जीवाणु की खोपड़ी फोड़ देता है, इतना ज्यादा अम्लीय होता है, तेजाब की तरह, ठीक है ना भाई, जीवाणु को मारना, ठीक है ना भाई, ये बात ध्यान रखनी है, बेसिक बेसिक। अब एंजाइम कौन कौन से होते हैं इसमें, ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान से समझनी है। एक एंजाइम होता है बच्चों rennin, rennin, rennin enzyme, rennin enzyme ध्यान रखना है। रेनिन का काम क्या होता है? इसे दूध पचाने वाला एंजाइम भी बोलते हैं, दूध को पचाने वाला, पचाने वाला एंजाइम कहते हैं, दूध को पचाने वाला एंजाइम कहते हैं। ये क्या काम करता है? दूध में एक प्रोटीन पाई जाती है जिसका नाम है केसीन, केसीन प्रोटीन को, ठीक है ना, क्या करता है, पचाने का काम करता है। ध्यान रखना है, रेनिन एंजाइम का काम क्या है। हाँ, दूध के अंदर एग्जाम में पूछता है बच्चों, केसीन प्रोटीन कहाँ पाई जाती है, ध्यान रखना है मिल्क के अंदर पाई जाती है, मिल्क यानी कि दूध के अंदर मिलती है केसीन प्रोटीन, इसे पचाने का काम होता है, ठीक है ना भाई। बच्चों के लिए जरूरी होती है ये, इसलिए कई बार पता है ना बच्चे क्या कर देते हैं, जब दूध देते हैं ना भैंस का, छोटा बालक हो छोटा, ऐसा ना कि तुम जैसे 25 साल के को दे दिया दूध तो तुम उल्टी नहीं करोगे, छोटे बच्चे को दूध पिलाओगे आप, भैंस का दूध दे दिया, मम्मी का दूध अच्छा माना जाता है छोटे बच्चे के लिए, अब तुम मतलब भैंस का दूध पिलवा दिया, कई बार वोमिटिंग कर देता है, उल्टी कर देता है, क्योंकि डाइजेस्ट नहीं कर पाता वो उसे। और केसीन का काम क्या होता है, यानी कि केसीन जो आपका एंजाइम होता है, सॉरी रेनिन जो होता है, वो मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करता है। आगे बात करें, एक एंजाइम होता है, एक एंजाइम होता है जिसका नाम है pepsin. Pepsin, pepsin enzyme, pepsin enzyme भी यहीं पाया जाता है। पेप्सिन ये क्या काम करता है, बाकी की प्रोटीन जो होती हैं, बाकी की जो प्रोटीन होती हैं उन्हें प्रोप्टोन में तोड़ने का काम करता है। प्रोप्टोन, प्रोटीन को प्रोप्टोन में तोड़ने का काम करता है। प्रोप्टोन लिख लेना, P R O P T O N, propton. बात समझ में आई? अब देखो बात क्या समझनी है, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि पाचन कहां से, मतलब प्रोटीन का पाचन कहां होता है, प्रोटीन का पाचन कहां से प्रारंभ होता है। प्रोटीन का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है, ये बात ध्यान रखनी है। प्रोटीन का पाचन कहां से, स्टमक, स्टमक से प्रारंभ होता है, ठीक है ना, बात ध्यान से समझ लेनी है। तो आपने जान लिया होगा ये किसके बारे में, ये था हमारा आमाशय। आमाशय के अगर मैं आकार की बात करूं तो बच्चों इसका आकार कुछ जे टाइप का होता है, जे टाइप का, ठीक है ना। भोजन को क्या करता है, आ, कुछ मतलब स्पेस में कवर्ड कर लेता है। प्रोटीन का पाचन, हाँ स्टमक, आमाशय से स्टार्ट होता है। बहुत बढ़िया। एक ये कौन है, पंकज, जैसा पकड़ भाई पंकज, कहाँ से हो आप मधु जी? बेटा आज तक हमसे तो कभी नहीं पूछी, मधु से इतना प्रेम यार, हमसे भी थोड़ा बहुत हमसे भी पूछ लिया करो यार। गुरुजी आप कहाँ से हो, नहीं पूछते हो ना, गलत बात है। ठीक है चलो आ जाओ, आगे आ जाओ। देखो कल से और भी चीजें बहुत फास्ट चलेंगी। कल से, कल मैं कई सारी चीजें प्रमुख आपके जो मेले वगैरह होते हैं, मेले से क्वेश्चन बनता है आपका, कुछ आपके प्रमुख त्योहार हो गए जैसे ओणम वगैरह कहाँ मनाया जाता है, ये सारी चीजें, बहुत सारी चीजें कल मैं लेके आ रहा हूँ आपके लिए।
पता नहीं मधु में ऐसा, भैया यार मधु के पास ऐसा क्या है जो हमारे पास नहीं है। मान लो हम थोड़े काले पीले हैं, लेकिन बच्चों यार मान जाया करो इतना, ये मजाक है, ठीक है ना, कहीं मधु के पीछे ही पड़ जाओ आप, ठीक है। आ जाओ। अगर मैं बात करूं आपसे लीवर, यानी कि जैसे बोलते हैं यकृत, कलेजा, कहीं कलेजा लिखा मिल जाए ना तो उसका मतलब यकृत की बात कर रहे हैं। जिगर, जिगर बच्चों मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिगर मतलब ऐसा नहीं कहीं सोच लो हार्ट का टुकड़ा बता रही हूं, हार्ट का तो कोई रोल है ही नहीं, आपको पता है। जिगर मतलब लीवर। लीवर अगर मैं बात करूं आपसे, इसे हमारी बॉडी की जैव रसायन फैक्ट्री भी बोलते हैं, बायोकेमिकल लैब भी बोलते हैं, जैव रसायन फैक्ट्री कहते हैं इसे। अगर मैं बात करूं आपसे लीवर की, तो ये हमारे मतलब शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ा अंग कह लो या ग्रंथि कह लो, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ठीक है ना भाई, या फिर अंग कह सकते हो आप, ऑर्गन कह सकते हो, ठीक है ना भाई, ग्लैंड बोलो या ऑर्गन बोलो, तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ध्यान रखना है। अब देखो और क्या क्या चीजें हैं जो यकृत के बारे में हमें जानना है। अब देखो यकृत से जो उत्पादन होता है, यकृत लीवर से यकृत क्या बनाता है, उत्पादन। यकृत उत्पादन करता है पित्त रस का, बाइल जूस जिसे बोलते हैं, पित्त रस। पित्त रस कौन बनाता है? पित्तरस बनाता है यकृत। इसके अंदर कोई एंजाइम नहीं होता है, बात ध्यान रखनी है, ठीक है ना भाई। पित्तरस कौन बनाता है बच्चों? लीवर बनाता है। और पित्तरस जो स्टोर होता है, इकट्ठा होता है, स्टोर, वो गाल ब्लैडर में होता है, पित्ताशय में होता है, पित्ताशय, पित्ताशय के अंदर इकट्ठा होता है, जिसे आप पित्त की थैली भी बोल देते हो ना। जब आपकी पित्त की थैली के अंदर स्टोन हो जाती है, डॉक्टर पित्त की थैली काट देता है आपकी, समझ लो ना मेरी बात, तो वही पित्त की थैली है जहां पित्त रस स्टोर हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है। अब देखो अगर मैं बात करूं आपसे पित्त रस की जो पीएच वैल्यू होती है, पीएच मान कितना होता है पित्त रस का, तो सात से आठ के बीच में होता है, सात से आठ के बीच में। अगर मैं आपसे सीधा सीधा सा कहूं तो ये कैसा होगा, ये क्षारीय होगा, क्षारीय होगा, अल्कलाइन होगा। ध्यान रखनी है बात, एग्जाम में पूछता है पित्तरस कहां बनता है, लीवर के द्वारा, यकृत के द्वारा। पित्तरस इकट्ठा कहां होता है, इकट्ठा मतलब स्टोर होने का काम कहां करता है, तो पित्ताशय एक थैली होती है, पित्ताशय, ठीक है ना, दिखा दें यहां आपको, ये रहा, ये है आपका लीवर, लीवर बनाता है बाइल जूस, पित्तरस। पित्तरस कहां इकट्ठा होता है, पित्ताशय के अंदर। किसके अंदर बच्चों, पित्ताशय एक छोटी सी क्या होता है, ऑर्गन होता है, गाल ब्लैडर, जो आपका ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है ना छोटा सा, यही होता है गाल ब्लैडर। बात क्लियर है।
ठीक है, चलो आ जाओ अब आगे, बात क्लियर हो गई होगी। अब देखो और क्या क्या है। देखो ये जो काम होता है पित्तरस का, पित्तरस का काम क्या होगा? भोजन को क्षारीय बनाना, भोजन को, भोजन को क्षारीय बनाना, भोजन को क्षारीय बनाना इसका काम होता है। साथ के साथ यकृत क्या काम करता है? अमोनिया को यूरिया में बदलता है। अमोनिया को, अमोनिया को क्या कर देता है बच्चों? यूरिया में बदलने का काम करता है, यूरिया। और यूरिया का उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? उत्सर्जन, उत्सर्जन होता है वृक्क के द्वारा। वृक्क बोलते हैं बच्चों किडनी के लिए। क्या बोलते हैं? किडनी के लिए बोलते हैं वृक्क। बात समझ में आई? आपसे पूछे यूरिया का उत्पादन कौन करता है, तो उत्पादन करता है यकृत। लेकिन यूरिया का उत्सर्जन कौन करता है? तो किडनी करता है। बात समझ में आई? तो अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करने का काम किसका है बच्चों? यानी कि आपके लीवर का, यकृत का। सीधा सीधा सा क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। और उत्सर्जन करने का, यानी कि उत्सर्जन का मतलब क्या है कि ब्लड के माध्यम से ब्लड को प्यूरिफाई करके यूरिया को ब्लड से अलग कर देती है किडनी। किडनी चाय की छलनी की तरह होती है आपकी। किडनी दो होती है, पांच मत समझ लेना। किडनी कितनी होती है? दो होती है बच्चों। ठीक है बेटा, आप पढ़ लो। देखो अगर आपस में बातचीत करोगे तो मुर्गी बना दी जाएगी तुम्हारी, ठीक है ना। यहां समझने की कोशिश करो, ठीक है ना। ये बात सभी आपको मैंने बता दी है। अगर मैं बात करूं बच्चों, जो आपका पित्तरस होता है ना, पित्तरस, पित्तरस के अंदर एक वर्णक होता है। वर्णक बोलते हैं बच्चों पिगमेंट के लिए, वर्णक। अब पिगमेंट का नाम क्या है? पिगमेंट का नाम है बिलीरुबिन। बिलीरुबिन, तो बिलीरुबिन पिगमेंट, बिलीरुबिन पिगमेंट कहां पाया जाता है? यानी कि पित्तरस के अंदर। बिलीरुबिन की मात्रा अगर अधिक हो जाए, मात्रा क्या हो जाए? अधिक हो जाए। मात्रा अधिक कब होगी? जब आपके लीवर में कोई दिक्कत आ जाएगी तभी मात्रा अधिक हो जाएगी बिलीरुबिन वर्णक की। बिलीरुबिन वर्णक का कलर होता है पीला, रंग कैसा होता है इसका? येलो रंग होता है, येलो। बात समझ में आई? और जैसे ही इसकी मात्रा अधिक हुई बिलीरुबिन वर्णक की, कब होगी? जब यकृत में कोई ना कोई समस्या आएगी तो हमें हो जाएगा पीलिया। क्या हो जाएगा बच्चों? पीलिया हो जाएगा। पीलिया जानते हो ना, जॉइंडिस जैसे बोलते हो आप, क्या बोलते हैं? जॉइंडिस बोलते हैं, जॉइंडिस कहते हैं पीलिया को। पीलिया नामक रोग हो जाता है। बाकी मैं अगर आपसे सच्चाई बताऊं तो पीलिया कोई रोग नहीं है, पीलिया एक क्या है? लक्षण है जो यकृत में खराबी होने की वजह से होता है। बाकी रोग का नाम होता है हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस में यकृत की बैंड बज जाती है, वायरस से होने वाला रोग है हेपेटाइटिस, बहुत खतरनाक रोग होता है बच्चों।
ठीक है ना भाई। बिलिरुबिन पिगमेंट की मात्रा अगर बढ़ जाए तो बच्चों हमारे रक्त का रंग कैसा हो जाता है? रक्त का रंग पीला हो जाता है। रक्त का रंग कैसा होगा? रक्त का रंग होगा पीला। और रक्त का रंग पीला हो जाता है तो हम कह देते हैं हमें हो गया है पीलिया। अब समझ में आई ये बात? थोड़ी सी ध्यान रखनी है, क्वेश्चन सीधे सीधे से बनते हैं यहां से भाई। जॉइंडिस, अब आगे आ जाओ, आगे डाल देना है पैनक्रियाज। पैनक्रियाज इसे बोलते हैं अग्नाशय। अग्नाशय बच्चों क्या बोलते हैं? अग्नाशय। अग्नाशय के बारे में खास बात क्या है? यह एक मिक्स्ड ग्लैंड है। मिक्स्ड ग्लैंड, मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब क्या है? मिश्रित ग्रंथि है। कैसी ग्रंथि है? मिश्रित ग्रंथि है। मिश्रित ग्रंथि है आपकी पैनक्रियाज, ध्यान रखनी है। अगर मिश्रित में भी पूछे तो मिश्रित वालियों में सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी। वैसे ओवरऑल बॉडी की पूछे तो यकृत बड़ी है, लेकिन मिश्रित ग्रंथि कौन सी सबसे बड़ी है? तो पैनक्रियाज सबसे बड़ी मिक्स्ड ग्लैंड है। देखो भाई ध्यान रखना है, मिश्रित ग्रंथि उसे कहते हैं जो एंजाइम और हार्मोन दोनों निकालती हैं, ठीक है ना। वीडियो क्यों रुक रही है? प्रीति सिंह कह रही है बेटा आपके नेट में शायद कोई दिक्कत होगी, बाकी यहां से तो सब चीजें एकदम बढ़िया चल रही है। हाँ येलो हो जाता है। ज्योति तुम थोड़ा पीछे रह गई हो, आगे आ जाओ बेटा। अब अगर मैं बात करूं आपसे, पैनक्रियाज से क्या होता है? एक जूस निकलता है। देखो भाई पित्तरस यकृत से निकलता है, जठर रस आमाशय से निकलता है, इसे बोलते हैं बच्चों अग्नाशयी रस। अग्नाशयी रस, पैनक्रिएटिक जूस बोलते हैं अंग्रेजी में, पैनक्रिएटिक जूस। तो पैनक्रिएटिक जूस का उत्पादन कौन करता है? तो इसका उत्पादन करता है पैनक्रियाज। बात समझ में आई? अग्नाशय करता है। इसकी जो पीएच वैल्यू होती है इसके बारे में ज्यादा नहीं पूछा जाता है, वो आठ होती है। कितनी होती है पीएच वैल्यू? आठ। आठ है तो क्या होगा? क्षारीय होगा, ध्यान रखना है बच्चों। इसमें क्या होते हैं? इसमें कई प्रकार के क्या होते हैं आपके एंजाइम होते हैं, एंजाइम, ठीक है ना। क्या होते हैं बच्चों? एंजाइम होते हैं। देन एक चीज और ध्यान रखनी है, पैनक्रियाज एंजाइम भी निकालेगा और पैनक्रियाज हार्मोन भी निकालेगा। अगर मैं बात करूं बच्चों पैनक्रियाज से निकलने वाले हार्मोन, तो एक जो देखो पैनक्रियाज के अंदर ना लैंगरहैंस द्वीपिकाएं पाई जाती हैं, लैंगरहैंस द्वीपिकाएं या द्वीप जिन्हें बोलते हैं, लैंगरहैंस आइलैंड बोलते हैं, या कोशिका कह सकते हो आप, कोशिका। देखो ध्यान से समझना है, यहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है आपका। लैंगरहैंस कोशिकाएं जिसमें अल्फा, बीटा और गामा सेल होती हैं, अल्फा बीटा गामा सेल होती हैं लैंगरहैंस कोशिकाओं के अंदर। बीटा सेल से निकलता है आपका इंसुलिन हार्मोन, बहुत पूछा जाता है इंसुलिन हार्मोन। कौन सा हार्मोन निकलता है? इंसुलिन हार्मोन निकलता है, इंसुलिन हार्मोन। एग्जाम में सीधा सा क्वेश्चन पूछेगा, इंसुलिन हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? अग्नाशय से निकलता है बच्चों। अब देखो ध्यान क्या रखना है, ये क्या करता है, ये शरीर के अंदर इंसुलिन हार्मोन ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करना इसका काम है, मात्रा को कंट्रोल करना, नियंत्रित करना, ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करना इंसुलिन हार्मोन का काम है। अगर भाई इंसुलिन हार्मोन, इंसुलिन हार्मोन ना कई बार जैसा आप ज्यादा टेंशन लेते हो, टेंशन में आ गए तो इंसुलिन हार्मोन बनना बंद हो जाता है। एनिद्रा, एनिद्रा मतलब जो आदमी कम नींद मारता है उसे के अंदर भी इंसुलिन हार्मोन बनना बंद हो जाएगा। टेंशन में रहता है उसी के अंदर इंसुलिन हार्मोन बंद हो जाएगा बनना। तो अब बच्चों इंसुलिन हार्मोन अगर बनना बंद हो जाएगा तो हमारे शरीर में क्या हो जाएगी, अगर ये क्या हो बच्चों, बनना कम हो जाए, बनना क्या हो जाए, बंद हो जाए या कम हो जाए, बंद या कम हो जाए, तो फिर क्या होगा, ग्लूकोज की मात्रा कंट्रोल होनी बंद हो जाएगी और हमारे शरीर में यानी कि हमारे रक्त के अंदर, रक्त के अंदर क्या होगा, ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाएगा, ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाएगा, ग्लूकोज ज्यादा हो जाएगा। ग्लूकोज क्या है, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। जब ग्लूकोज को हम डाइजेस्ट करते हैं, सॉरी कार्बोहाइड्रेट को जब हम डाइजेस्ट करते हैं तो ग्लूकोज में टूट जाता है, बदल जाता है, तो ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाएगा। अब ग्लूकोज का जो स्तर बढ़ता है, इसी अवस्था को जो नाम देते हैं हम वो क्या बोलते हैं बच्चों, डायबिटीज बोलते हैं, डायबिटीज बोलते हैं। डायबिटीज मतलब मधुमेह बोलते हैं हिंदी में, मधुमेह। और मधुमेह को ही हम शुगर के नाम से भी जानते हैं। शुगर आपने सुना होगा, कई बार कहते हैं कि भाई मुझे शुगर की बीमारी है, मुझे क्या है, शुगर की बीमारी है। तो ये एक हार्मोनल डिजीज है आपकी शुगर, ठीक है ना भाई, या फिर मधुमेह। आपसे पूछेगा शुगर क्या है या मधुमेह क्या है, रक्त के अंदर ग्लूकोज की मात्रा का बढ़ जाना ही आपका डायबिटीज है, ध्यान रखना है। शुगर कौन कंट्रोल करता है, इंसुलिन हार्मोन। निकलता कहां से, पेनक्रियाज ग्लैंड से, ध्यान रखना है। एक चीज और ध्यान रखनी है, आपसे पूछता है कि इंसुलिन हार्मोन का जो आपका केमिकल नेचर है, रासायनिक प्रवृत्ति है, वो कैसी है, क्या है बच्चों, केमिकल केमिकल नेचर कैसा है, इंसुलिन हार्मोन का केमिकल नेचर कैसा है, एग्जाम में पूछता है। तो ये कैसे नेचर का है? ये प्रोटीन से बना होता है, प्रोटीन नेचर का है, ध्यान रखना है। कैसा नेचर है? प्रोटीन नेचर है बच्चों, बिल्कुल पूछा गया है, प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछा गया है। हाँ, केमिकल नेचर, रासायनिक प्रवृत्ति इसकी प्रोटीन वाली है। वहां ऑप्शन देगा कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन और दे देगा विटामिन दे देगा, कुछ भी दे देगा। कैसी है बच्चों? प्रोटीन नेचर का है, ध्यान रखना है। इंसुलिन हार्मोन, इंसुलिन का नेचर कैसा है? प्रोटीन वाला नेचर है। बात क्लियर हो गई होगी। अगर मैं बात करूं एंजाइम कौन कौन से होते हैं, तो एंजाइम का ध्यान रखना है। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन। अगर मैं बात करूं ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन जो एंजाइम होता है किसका पाचन करता है? ये प्रोटीन का पाचन करता है। सीधी सीधी सी बात करूंगा मैं आपसे, प्रोटीन का पाचन करने वाला है ये, प्रोटीन का पाचन करता है कौन? Trypsin enzyme. आगे बात करूं, एक और एंजाइम निकलता है जिसका नाम है लाइपेज। क्या नाम है बच्चों? लाइपेज। लाइपेज जो एंजाइम होता है वो कहां से निकलता है? यही पैनक्रिएटिक जूस में ही होता है लाइपेज एंजाइम। लाइपेज क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट का, कार्ब्स का पाचन करता है। कार्ब्स का पाचन करना, कार्ब्स का पाचन करना किसका काम है? लाइपेज का काम है। और बच्चों एक और होता है जिसे बोलते हैं एमाइलोज, एमाइलेज बोलते हैं, एमाइलेज, एमाइलेज, एमाइलेज का काम क्या होता है? एमाइलेज का काम होता है, सॉरी भाई जो लाइपेज है ना ये फैट का पाचन करता है, भाई मिस्टेक हो गया तो लिख देना फैट यानी कि वसा, फैट। और जो एमाइलेज होता है तीसरा आपका एमाइलोज, इसका काम होता है कार्ब्स का पाचन करना, कार्ब्स का पाचन, ठीक है ना भाई, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करना। बात क्लियर हो गई होगी। हाँ, लाइपेज बेटा फैट का करता है, फैट फैट फैट, ठीक है ना। तो तीन निकलते हैं, इनके बारे में हल्का सा ध्यान में रख लेना, ये ज्यादा नहीं पूछे जाते हैं। इंसुलिन से क्वेश्चन कई बार बना है तो इंसुलिन पे थोड़ा सा ज्यादा दिमाग लगा लेना है, ठीक है ना भाई। आगे बात देखो, यहां समझनी क्या है, देखो मैं आपको एक बार समझाए दे रहा हूं, टाइम है हमारे पास नहीं है भाई, टाइम खत्म हो लिया। देखो भाई यहां आपका जो पेनक्रियाज है ना, ये बिल्कुल यहाँ छोटी आंत के एकदम कतई बगल में, यानी कि छोटी आंत यहीं पेनक्रियाज से शुरू हो जाती है। छोटी आंत के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है ना, छोटी आंत के तीन पार्ट होते हैं। तो छोटी आंत मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन डाल देना, छोटी आंत, छोटी आंत के क्या होते हैं, तीन भाग होते हैं, तीन भाग। अगर मैं बात करूं सबसे पहला वाला जो होता है उसे बोलते हैं डोडेनम, डोडेनम। एक होता है बच्चों दूसरा जिसको बोलते हैं हम जेजेनम, जेजेनम। और तीसरा जो होता है बच्चों उसे बोलते हैं इलियम, इलियम। अगर मैं बात करूं बच्चों, यहां आपसे पूछे कि छोटी आंत का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, तो सबसे बड़ा भाग कौन सा है? सबसे बड़ा भाग, सबसे बड़ा भाग छोटी आंत का कौन सा होता है? यानी कि इलियम होता है। और छोटा कौन सा होता है? छोटा, तो छोटा भाग जो होता है आपका वो सबसे जेजेनम होता है। छोटे आंत की अगर लंबाई की बात करूं, लंबाई कितनी होती है? देखो नाम इसका छोटी आंत है लेकिन ये सबसे बड़ी होती है, बड़ी आंत से बड़ी होती है। लंबाई होती है इसकी छह से सात मीटर, छह से सात मीटर की लंबाई होती है छोटी आंत की टोटल मिला के। ध्यान रखना है बच्चों, डोडेनम, जेजेनम और इलियम। अगर मैं बात करूं बच्चों आपसे, भोजन का संपूर्ण पाचन कहां होता है? भोजन का, भोजन का संपूर्ण पाचन कहां होता है, ऐसा आपसे पूछे। संपूर्ण पाचन, संपूर्ण पाचन भोजन का कहां होता है? छोटी आंत के अंदर होता है। कहां होता है? छोटी आंत के अंदर होता है। बड़ी आंत में कोई किसी प्रकार का पाचन नहीं होता, डाइजेशन नहीं होता। डाइजेशन मतलब बड़े कणों का छोटे कणों में बदलना। ये बात समझ में आ गई होगी आपके। एक बात ध्यान रखनी है, जो इलियम होती है ना, इलियम, इलियम की दीवारों पर जो इलियम है, छोटी आंत का ही भाग है लास्ट वाला जो होता है इलियम, इलियम, ये इलियम है। इलियम की जो दीवार है उन पर छोटी छोटी उंगलियों की ऐसी संरचना पाई जाती है, उंगली जैसे आपकी उंगलियों निकल रही है ऐसे, जिसे बोलते हैं इंटेस्टाइनल वीली। क्या बोलते हैं? इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल वीली, वीलिया भी कह देते हैं, वीली या वीलिया। हिंदी में बोलते हैं आंत्र रसांकुर, आंत्र रसांकुर, आंत्र रसांकुर कहते हैं हिंदी में। ये क्या काम करती हैं? भोजन को अवशोषण करने में सहायता करती हैं। भोजन को अवशोषित करने में, यानी कि अवशोषण मतलब ऑब्जर्व करने में हेल्प करती हैं। भोजन को अवशोषण करने में हेल्प करती हैं, हेल्प, सहायता। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, भोजन का सबसे ज्यादा या सबसे ज्यादा पाचन कहाँ होता है? वो भी छोटी आंत में होता है। और भोजन का सर्वाधिक अवशोषण जो होता है, ऑब्जर्वेशन, जहां से रक्त के पास चला जाता है भोजन, भोजन मतलब पोषक पदार्थ, भोजन का सर्वाधिक अवशोषण, सर्वाधिक अवशोषण कहाँ होता है बच्चों? वो भी होता है आपका छोटी आंत में, ठीक है ना। ऑब्जर्वेशन ऑफ फूड, तो वो भी स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है।
बात क्लियर है? बात क्लियर है? भोजन का सबसे ज्यादा पाचन और सबसे ज्यादा ऑब्जर्वेशन। अब देखो जो आपका लास्ट वाला इलियम वाला पार्ट है वो बड़ी आंत से जुड़ा होता है। अगर मैं आपसे बात करूं बड़ी आंत के बारे में, तो बड़ी आंत में आपका कुछ नहीं होता है। बड़ी आंत क्या है, जल वगैरह को अवशोषित कर लेती है, तो बड़ी आंत डाल देना, बड़ी आंत बाद में एनस से कनेक्ट होती है, लार्ज इंटेस्टाइन। ये क्या करती है, जल वगैरह को अवशोषित करने का काम है, जल को ऑब्जर्व करना, जल को अवशोषित करने का इसका काम होता है, कोई खास काम इसका है नहीं। अवशोषित करना, वाटर को ऑब्जर्व करने का काम है, ठीक है ना भाई, ध्यान रखना है। और इसके बारे में ऐसी कोई बात है नहीं, वाटर को ऑब्जर्व करती है, इसके अंदर ना कोई डाइजेशन होता है और ना कोई ऑब्जर्वेशन होता है। छोटी आंत में ही मैक्सिमम डाइजेशन और मैक्सिमम ऑब्जर्वेशन होने का काम होता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, एग्जाम में कई बार यहां से क्वेश्चन बने हैं, ध्यान रखना है। पित्तरस कहां से बनता है? पित्तरस बनाता है आपका लीवर, यकृत, ठीक है ना। जठर रस बनाता है आपका आमाशय, यानी कि पेट। पेट भी एक ही होता है, लीवर भी एक ही होता है। कहीं पूछे कितने लीवर होते हैं, तीन मत लगा देना, किडनी दो होती है शरीर के अंदर। ये छोटी छोटी जानकारी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना भाई। ये बात यहां तक क्लियर हो गई होंगी आपकी, कोशिश करता हूं अच्छा लगा होगा। एक क्लास का चैप्टर नहीं है, लेकिन हमारे पास समय कम है, इसलिए हमने जल्दी खत्म किया है और सभी चीजें मैंने वो डिस्कस कर ली हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। हाँ ठीक है भाई, मिलते हैं कल की क्लास में। कल स्लाइड से जबरदस्त तरीके से बहुत सारी नई चीजें मैं बताऊंगा जो एग्जाम ओरिएंटेड होंगी, सीधे सीधे से क्वेश्चन पूछे गए हैं या फिर पूछे जा सकते हैं। तो कल सभी समय से क्लास में आ जाना सारे के सारे बच्चे। और जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया, क्लास को लाइक कर दो भाई, शेयर वेयर कर दिया करो एक दो जगह, ठीक है ना, नहीं तो सुताई बहुत तगड़ी की जाएगी आपकी। ठीक है, सभी बच्चों को नमस्कार, जय हिंद, बाय बाय, टाटा टाटा।